नमस्कार, मैं ज्योति और आप देख रहे हैं csjmu news. पर्यावरण संरक्षण के लिए वृक्षारोपण जैसे जन आंदोलनों में प्रत्येक नागरिक को अपना योगदान देना चाहिए। आने वाली पीढ़ी तथा अपने जीवन के हित के लिए समाज के सभी लोगों को इस महाअभियान में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करानी होगी। ये कहना है छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय Kanpur के कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक का। प्रोफेसर पाठक विश्वविद्यालय परिसर में वृक्षारोपण जन आंदोलन 2022 के तहत वृक्षारोपण के मौके पर बोल रहे थे। आइए देखते हैं एक रिपोर्ट।
वृक्षारोपण जन आंदोलन 2022 के अंतर्गत छत्रपति शाहू जी महाराज विश्वविद्यालय Kanpur में विभिन्न वृक्षों को रोपित किया गया। इस लोक कल्याणकारी कार्य में विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक, कुल सचिव डॉक्टर अनिल कुमार यादव, परीक्षा नियंत्रक अंजनी कुमार मिश्र तथा उच्च शिक्षा अधिकारी रिपुदमन सिंह ने अपनी सहभागिता दर्ज कराई। उत्तर प्रदेश वन एवं पर्यावरण विभाग के इस कार्यक्रम में विश्वविद्यालय तथा इससे संबद्ध कॉलेजों ने भागीदारी की। इसके तहत कुल ढाई सौ वृक्षों को विश्वविद्यालय परिसर के विभिन्न विभागों में लगाया गया। इस अवसर पर विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर विनय कुमार पाठक ने कहा कि आने वाली पीढ़ी तथा अपने जीवन के हित के लिए समाज के सभी लोगों को इस महाअभियान में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करानी होगी। कुल सचिव डॉक्टर अनिल कुमार यादव ने कहा कि यूपी सरकार द्वारा शुरू किए गए इस आंदोलन को हम सभी को साथ मिलकर सफल तथा सार्थक बनाना होगा। उन्होंने कहा कि जलवायु में होने वाला परिवर्तन वृक्षों की कमी के चलते है, जो मानव जीवन के साथ साथ पूरे पर्यावरण के लिए भी एक खतरा है। ऐसे में पृथ्वी पर पर्यावरण संतुलन बनाए रखने के लिए पेड़ों का होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। कार्यक्रम में डॉक्टर प्रवीण भाई पटेल, पत्रकारिता विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर योगेंद्र पांडे, डॉक्टर दिवाकर अवस्थी समेत विभिन्न विभागों के शिक्षकगण मौजूद रहे। Bureau report, CSJMU news, Kanpur.
CSJMU news में खबरों को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। साथ ही दिए गए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें ताकि आपको csjmu news की ताज़ा तरीन खबरें मिलती रहें। आप हमें हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए csjmu news.